क्या लड़ाई कर लूं इंडियंस के साथ? भारत पाकिस्तान के मैच से पहले, वर्ल्ड कप से पहले ये एक वो क्लिप है जो बहुत ज्यादा वायरल हो रही है। इस क्लिप में ये कहा है Haris Rauf ने, पाकिस्तान के वो पेस बॉलर जो Virat Kohli के फैन माने जाते हैं, पाकिस्तान के स्टार तेज गेंदबाज Haris Rauf, इनका एक सोशल मीडिया पर वीडियो काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें उन्हें कहते हुए सुना जा सकता है कि क्या लड़ाई कर लूं इंडियंस के साथ। वनडे वर्ल्ड कप 2023 में इंडिया और पाकिस्तान के बीच 14 अक्टूबर को अहमदाबाद में एक महामुकाबला खेला जाएगा। इस मैच को लेकर क्रिकेट प्रेमियों के अंदर काफी उत्साह है। वहीं महामुकाबले से पहले पाकिस्तान के स्टार तेज गेंदबाज Haris Rauf का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें वो कह रहे हैं कि क्या इंडियंस के साथ मुझे लड़ाई लड़ लेनी चाहिए, क्या एग्रेशन की कमी नहीं है। दरअसल वायरल वीडियो में Haris Rauf एक सवाल का जवाब देते हुए नजर आ रहे हैं। Haris Rauf से सवाल किया गया, पहले फास्ट बॉलर्स में आग होती थी, खासकर इंडिया के खिलाफ मैच में कि बड़ा चढ़ के होते थे, आंख आंखें दिखाना वो वाले सीन देखने को नहीं मिलते अब। जैसे किस तरह के पहले कहते थे ना हम के भाई ये Rivalry है और दुनिया का सबसे खतरनाक मुकाबला है जिसके अंदर बड़े-बड़े खिलाड़ी आपस में भिड़ते हैं। भज्जी वाले आपको सीन याद होंगे, गौतम गंभीर, कामरान अकमल, शाहिद अफरीदी, तमाम तरह की चीज़ें आपको याद होंगी। तो उसी के संदर्भ में सवाल पूछा गया था जिसमें कहा गया कि भैया अब वो पहले वाली चीज़ देखने को नहीं मिलती। जवाब में Haris Rauf कहते हैं, क्या लड़ाई कर लूं उनके साथ, क्रिकेट खेल रहे हैं, ये जंग थोड़ी है। दोबारा उन्होंने एग्रेशन को लेकर जवाब देते हुए कहा कि एग्रेशन बिल्कुल नजर आता है। हारिस ने कहा, बाकी लोगों को यकीन हो ना हो, लेकिन हमें एक टीम के रूप में खुद पर भरोसा है कि हम बेस्ट हैं, हम अपना बेस्ट देंगे। हम लोगों को नहीं देखते कि लोग हमारे ऊपर यकीन करें या नहीं, आप खेलने वाले हैं, आप खुद पर भरोसा रखें। एशिया कप में भारत ने पाकिस्तान को करारी शिकस्त दी थी, ऐसी करारी शिकस्त कि वो इतिहास रचा गया था। इसके अलावा भारत ने फाइनल में श्रीलंका को हराया और उसके बाद एशिया कप का टाइटल अपने नाम किया, लेकिन उससे पहले सुपर फोर के मुकाबले में भारतीय टीम ने पाकिस्तान को शिकस्त दी थी। मैन इन ब्लू ने 228 रन के ऐतिहासिक मार्जिन से, जी हां ऐतिहासिक मार्जिन, पाकिस्तान को इतने बड़े अंतर से कभी नहीं हराया था। और इस मैच के बाद से पाकिस्तान का जो कहते हैं ना मनोबल टूटा था, उसके बाद वो वहां से उठे ही नहीं। दोनों मैच में वो न सिर्फ हारे बल्कि वो नंबर वन बनकर एशिया कप के अंदर आए थे। ओडीआई फॉर्मेट में उनके पास दुनिया का नंबर एक बल्लेबाज था, उनके पास टॉप टेन में तीन बल्लेबाज थे ओडीआई रैंकिंग में, लेकिन बावजूद इसके वो नंबर चार यानी कि आखिरी नंबर पर जाकर बाहर हुए। ऐसे में रोहित शर्मा की कप्तानी में दो शतक और दो अर्धशतक देखने को मिले। Virat Kohli ने 122 रन जड़े थे और केएल राहुल ने 111 रन जड़े थे। शुभमन गिल ने पचासा तो कप्तान रोहित शर्मा ने भी एक पचासा लगाया था और गेंदबाजों की कमर तोड़ दी गई थी। ऐसे में आप सवाल किए जा रहे हैं कि भैया क्या वाकई में पाकिस्तान एक बार वहां से उठ पाएगा? और जब Haris Rauf से इन तमाम चीज़ों को पूछा गया तो उन्होंने बता दिया कि भैया क्रिकेट खेल है, जंग थोड़ी है।
वैसे ये थोड़ी सी चीज़ें याद भी आती हैं जब इंडिया पाकिस्तान की पहले Rivalry होती थी, उसमें जिस तरह की चीज़ें होती थी और अब जिस तरह से एक तरीके से कहते हैं ना, अब क्रिकेट स्पिरिट देखने को मिलती है, शदाब खान फीते बांधते हुए नजर आते हैं, आपस में बातचीत अच्छी होती है। Haris Rauf दो छक्के खाने के बाद भी Virat Kohli की तारीफ करते हुए कहते हैं कि वो छक्के वही मार सकता था। उसके बाद दोनों टीमें आपस में मिलती हैं, मैदान में बड़ी अच्छे से बातचीत हो रही होती है। कोहली के आसपास चार पांच खिलाड़ी खड़े होते हैं पाकिस्तान के, शाहीन शाह अफरीदी, Haris Rauf तो अक्सर हमें Virat Kohli के आसपास नजर आते हैं। तो इस तरह की तमाम चीजें आप देखने को मिलती हैं। आपको क्या लगता है, क्या जो चीजें बदल रही हैं वो सही हैं या नहीं है, और कौन सी चीजें ज्यादा बेहतर थी, वो खतरनाक वाली Rivalry या ये वाली क्रिकेट वाली Rivalry? मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।